सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं अंजलि कार्की बहुत लंबी समय बाद फिर से आ चुकी हूँ अपने ब्लॉग लेके। तो आजकल मैं ब्लॉग कंटिन्यू नहीं कर पा रही थी और उसका बहुत सारे उसके रीज़न थे, लेकिन आज से मैंने डिसाइड किया है कि मैं ब्लॉगिंग शुरू करूँगी और इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इसमें सभी का सपोर्ट है। सबसे बड़ा सपोर्ट है कि हमारी फैमिली का सपोर्ट। और यहाँ से ना अनुभा मतलब मेरे को ब्लॉगिंग करने नहीं दे रही है तो ये मेरे कैमरे को मतलब बार बार फ़ोन को पकड़ ली है। और सबसे बड़ा रीज़न भी यही था आज तक ब्लॉगिंग ना करने का। तो पहला रीज़न तो अनुभा थी और दूसरा रीज़न था कि आ, मेरी पढ़ाई भी चल रही थी जो अब पूरी हो चुकी है। तो अब मेरे पास काफ़ी टाइम है कि मैं ब्लॉगिंग कर सकती हूँ। तो आज से मैं आपको अपनी डेली लाइफ एक्टिविटीज़ दिखाऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आजकल पहाड़ों में ना काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रखी है, लेकिन सब सिर्फ़ सुबह के टाइम पर बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। दिन के टाइम पर लग नहीं रहा कि ठंड का मौसम भी आ चुका है और मौसम तो आप देख ही सकते हो कैसा हो रखा है। और वो सामने से हमारे कालीनाग देवता का जो पहाड़ है तो ये आपको मैंने काफ़ी बार पहले अपने ब्लॉग में बता भी रखा है। और यहाँ आप देख सकते हो अनुभा को, ये पूरी फ़ील्ड में ऐसी आगे पीछे मतलब ऐसी दौड़ती रहती है। और यहाँ पर है मेरे हस्बैंड जी, जिनको आज बुखार आ रखा है तो धूप में थोड़ा सोए हैं। और ये है हमारा छोटा सा घुमक्कड़ जो पूरे दिन बस घूमती रहती है। क्या कर रहे हो बेबी यहाँ? और इसे ना कुछ दिन पहले बहुत ज़्यादा बुखार आया था तो आजकल थोड़ा ठीक है। और बस यहाँ से वहाँ पूरी फ़ील्ड में घूमती रह रही है आजकल। आज माँ के पास आओ। क्या कर रहे हो? आपको नहाना नहीं है? अभी ना सुबह के दस बज चुके हैं और हमने नाश्ता वगैरह सब कुछ कर लिया है और अभी काफ़ी सारे बर्तन वगैरह धोने हुए हैं और कपड़े धोने हैं क्योंकि आजकल ठंड का मौसम है ना तो सुबह सुबह हम लोग नहीं करते हैं तो थोड़ा धूप आने के बाद ही करते हैं और बर्तन वगैरह भी सारे बाहर ही धोते हैं क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा ठंडा पानी आता है और बाहर पानी को धूप में रख के हम उससे बर्तन वगैरह धोते हैं। और इसको नहलाना भी है अभी तो अभी बहुत सारे काम हैं तो मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद। इसको नहलाने के बाद सबसे पहला काम है कि इसको नहला लेती हूँ, उसके बाद मैं आपसे चलो आ रही हूँ मैं। इसको नहलाने के लिए ना पानी की बाल्टी वहाँ पर रख दी है गर्म वाली, और देखो इसको पानी की बाल्टी रखते ही ऐसे दौड़ती है ना मतलब कहा नहीं जा सकता है उसमें खेलने के लिए, और पूरा पानी मेरा मतलब इसका सामान लाने तक पूरा पानी आधा गिरा देती है। अब देखो इसको, और ये बस ऐसे ही करती रहती है। और अगर मैं अगर पानी डालूँगी तो फिर ये इतनी ज़ोर ज़ोर से रोती है मतलब नहाने में पूरी जो मोहल्ला है पूरे मोहल्ला में हल्ला कर देती है। अनुभा को नहलाने के बाद हमने कप अब धोने हैं कपड़े और यहाँ पर कपड़े मैंने लगा दिए हैं मशीन में क्योंकि इसके साथ साथ मैं दूसरे काम भी करती रहूँगी। बर्तन धोना है तो बर्तन भी धोती रहूँगी और बर्तन आजकल हम धो रहे हैं यहाँ पर बाहर से क्योंकि यहाँ पर धूप अच्छी आती है। बर्तन धोने के लिए ना पानी आजकल बहुत ज़्यादा ठंडा हो रखा है तो आग जलाकर हमने ये पहाड़ी गीजर जो कनिस्तर है इसमें गर्म पानी रखा हुआ है और इन सारे बर्तन को अभी हमने धोने हैं। तो मिलती हूँ आपसे बर्तन धोने के बाद। और यहाँ पर बैठे हैं ना हस्बैंड जी, इनको ना बहुत ज़्यादा बुखार आया था जैसे मैंने आपको बताया, तो अभी इन्होंने दवा खा रखी है तो थोड़ा अभी ये ठीक लग रहे हैं। गल्लू मुल्लू कच्चू कच्चू। और यहाँ पर ना मम्मी है मतलब मम्मी का अलग से काम हो रहा है तो वो कूट रही हैं ओखल तो इन्होंने अभी सूप में लिए हैं धान और वहाँ कूटेंगे। तो चलते हैं इनके पीछे पीछे। मम्मी कह रही कि एक साल बाद आज ब्लॉग बना रही है, क्योंकि एक साल बाद तो नहीं बना रही हूँ, कुछ ही टाइम हो रखा है अभी छोड़े हुए। और यहाँ हमारा ना ओखल है, ओखल इसके नीचे बना रखा है ताकि यहाँ बारिश भी हो तो आ, काम हो सके। मम्मी यहाँ पर धान कूटने लगी है और इनको दो दो बार कूटे जाते हैं, तो जब तक मम्मी धान वान कूट रही है तब तक हम कुछ और काम कर लेते हैं। अभी ना टाइम हो चुका है साढ़े बारह और दिन के खाने बनाने का समय भी हो चुका है। तो आज हमारा खाने में बनने वाला है झोली और घर के चावल का जो भात बनने वाला है। तो अब मैं सबसे पहले बना लेती हूँ खाना वगैरह, फिर उसके बाद आपसे मिलती हूँ। इस बार घर आने में ना बहुत ज़्यादा खुशी हुई है और खुशी इसलिए भी हुई है ना क्योंकि यहाँ पर अब रोड भी आ चुकी है। तो पहले मतलब पहले रोड थी तो हमें थोड़ा नीचे उतरना पड़ता था, थोड़ा नीचे उतरना पड़ता था, लेकिन इस बार पर्सनली हम लोग यहाँ पर रोड लेके आए हैं। तो पहले हम नीचे उतरते जहाँ पर आपको वहाँ पत्थर दिख रहा होगा, उधर से ऊपर को आते थे। और अब हमारे मतलब ये किचन का बरामदा है तो यहाँ पर रोड आ चुकी है और गाड़ी हम यहीं पर कर पार्क करते हैं और यहाँ से सीधे अंदर हम सामान वगैरह ला, लाते हैं। तो अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा जाना नहीं पड़ रहा है। तो ये रोड मतलब पहले हम ऐसे भी लेके आने वाले थे, लेकिन जब इसको लेके आ रहे थे ना थोड़ा ज़मीन मतलब हिल रही थी, तो इसलिए यहीं तक इसको किया हुआ है। अनुभा ने यहाँ पर सारे बर्तन धो दिए हैं। ये देखो, इधर देखो अनुभा, अनुभा इधर देखो, इधर देखो बाबू, धो दिए आपने बर्तन।
हाँ बोलो।
अब खाना वाना खाने के बाद हम सब लोग बैठकर यहाँ पर धूप सेकेंगे। ये भी धूप सेक रहे हैं, देखो ये, देखो इनको, इनको धूप सेक सेक के। सोचा खा लूँ।
खा लिया खा लिया खा लिया खा लिया।
लो रख दिया, नहीं खाऊं? थोड़ा सा ले लेती हूँ मैं। अब कुछ नहीं करेगी। अभी बज चुके हैं शाम के साढ़े चार और हमारा चाय पानी होके हम लोग यहाँ पर बैठे हैं। और यहाँ पर ना इसका काम हो रहा है दीर्घ शंका का और ये खुद ही पजामा ऊपर भी <laughs> कर रही है, देखो। तो इसका अलग से यहाँ पर काम चल रहा है। सुबह का काम इसको, इसका शाम को चल और बड़ा गुलू यहाँ पर घूम रहे हैं क्योंकि इनका थोड़ा अभी मतलब बहुत ज़्यादा अंतर है। थोड़ा क्या, बहुत ज़्यादा अंतर है बुखार में, फेस से ही लग रहा है। और शाम का टाइम है ना, यहाँ पर धूप शाम तक रहती है तो देखो मौसम अभी भी ऐसा है, इस साइड से थोड़ा छाया आने लगी, इस साइड से लगने लगा है कि शाम होने लगी है और इधर साइड को तो हमारी शाम तक धूप रहती है। ना छत में जाने के लिए यहाँ पर तख्ता लगा रखा है क्योंकि यहाँ से अनुभा बार बार छत में चली जाती है और बारिश से सीढ़ियों का कलर पूरा उड़ चुका है। अनुभा गई है अभी छत में और हम भी जाते हैं कपड़े उठाने के लिए। अनुभा और उसके पापा देखो छत में अनुभा को चलना सिखा रहे हैं। अनुभा ने मेरी नाक कटा दी है। <laughs> चौदह महीने की हो चुकी है पर चलना नहीं सीखा है अभी तक। देखो इसको, घुटनों के बल चलना सीखा है और शरारत करना बहुत ज़्यादा सीखा है पर चलना नहीं सीखा है। अब यहाँ पर कपड़े उठा देते हैं क्योंकि धूप भी अब जा चुकी है। अनुभा को ना सीढ़ियों से खुद नीचे जाना है और इसके पापा इसको जाने नहीं दे रहे हैं, तो इसको देखो मुझे गोद में उठाया करके इसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है और ये बोलती है ना कि मुझे यहाँ से नीचे खुद जाने दो, मैं खुद जाऊँगी लेकिन मुझे कोई पकड़ेगा नहीं। और पापा उसे गोद में लेके जा रहे हैं तो इसलिए और ज़्यादा रो रही है। अब मैं उठा लेती हूँ यहाँ से कपड़े। कपड़े वगैरह हमने उठा लिए हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया कि धूप वगैरह सब कुछ जा चुकी है और जो व्यू है ना वो शाम का देखो बहुत सुंदर होता है। मतलब पहाड़ों में यही बात होती है ना, सुबह हो या फिर शाम हो, मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है और व्यू भी बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है। तो इसी के साथ आज के ब्लॉग को ना हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो मिलते हैं आपसे कल सुबह फिर एक नए नया ब्लॉग लेके। तब तक के लिए कीप वॉचिंग our channel और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे कल।